कच्चे तेल के बाजार में सर ब्रेंट सतासी डॉलर, डब्ल्यू टी आई क्रूड अस्सी डॉलर। अगले हफ्ते दो इंपॉर्टेंट बैठक होनी है, एक ओपेक की और एक दूसरा जो रूस के तेल पर कैपिंग होनी है उसकी पाँच दिसंबर से डेट थी, वो भी अब करीब है। क्या चल रहा है वहाँ, क्या स्थिति बनती दिख रही है?
हम पहले रूस की आ, की कैपिंग की बैठक पे बात करते हैं। फिलहाल अभी यूरोपीय देशों और अमेरिका और बाकी देशों के बीच सहमति नहीं बन पाई, और सहमति नहीं बल्कि काफ़ी खासी असहमति दिख रही है रूस के कच्चे तेल पर कि कैपिंग का मूल्य तय करने पर। कैप करने को हर व्यक्ति तैयार है, आ, आ, सारे देश तैयार हैं, लेकिन इसका मूल्य क्या हो इस पर गहरी असहमतियां हैं। अमेरिका और यूरोप के कुछ बड़े देशों का मानना है कि इतनी आ, आ, रूस के कच्चे तेल की कीमत इतनी भी कम ना रखी जाए जिससे कि रूस का उत्पादन ही बाजार में आना बंद हो जाए, और रूस रिटेलिएशन में अगर बाजार में उत्पादन लाना बंद कर देगा तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें काफ़ी ऊंचाई पर चली जाएंगी, और जिसके संकेत हमें अभी आ, अब इस अभी से ही मिलने लगे हैं। हैं। और दूसरी तरफ पोलैंड, लिथुआनिया जैसे देशों का एक कहना है कि अगर साठ डॉलर या पचपन डॉलर के आसपास की कैपिंग तय की गई, यानी रूस इससे अधिक कीमत पर तेल दुनिया में नहीं बेच पाएगा और वो ऐसा न कर पाए, इसके लिए शिपिंग कंपनियों को, बीमा कंपनियों को मुस्तैद किया जाएगा। तो इससे उनका कहना है कि रूस की अर्थव्यवस्था को कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि रूस की कच्चे तेल की लागत इसकी बिल्कुल आधी है, बाईस तेईस डॉलर है। तो रूस आसानी से इस पैसे से अपनी वार मशीन को चलाते रहेंगे, पुतिन युद्ध के साजो सामान तैयार करते रहेंगे और यूक्रेन पर हमले भी जारी रखेंगे और आसपास की अर्थव्यवस्थाओं के लिए, आसपास के देशों के लिए बड़ा खतरा भी बने रहेंगे। अब यूरोपीय यूरोपीय समुदाय को इसके बीच का कोई रास्ता निकालना, और इसलिए सहमति नहीं हो पाई और देखते देखते बैठक सामने आ गई है, जिस बैठक में अब ये तय होना है कि प्राइस का बैंड क्या होगा, किस कीमत पर होगा। पुतिन ये कह चुके हैं कि अगर ये बैंड आया या ये कैपिंग लगाई गई तो बाजार में तेल बंद करेंगे। दूसरी चीज़ ये कि गैसप्रॉम ने, जो रूस की बड़ी गैस कंपनी है, उसने भी गैस की कीमतों में बड़ी तेजी को लेके लेके संभावना जाहिर की और उसने भी कहा है कि आने वाले समय में, में दुनिया में गैस की कीमतों में रिकॉर्ड बढ़ोतरी हो सकती है। उसका कहने का तर्क ये ये है कि उसका कहना था कि यूरोपियन गैस का प्राइस जो है वो तीन हज़ार डॉलर पर एमसीएम तक जा सकते हैं, क्योंकि गैस की किल्लत आने वाले समय में यूरोपीय बाजारों में होगी। अब हम दूसरी बैठक देखें, दूसरी बैठक ओपेक की है।
बिल्कुल।
ओपेक की बैठक में इस बात की संभावना जाहिर की जा रही थी कि शायद ओपेक के देश उत्पादन में कटौती की घोषणा करेंगे, पर अभी आज तक जब हम इसको रिकॉर्ड कर रहे हैं, इससे संकेत नहीं है कि ओपेक देश फिलहाल अपनी वियना की बैठक में उत्पादन में कोई कटौती का फैसला लेंगे। ऐसा संकेत मिल रहा है कि वो करीब से इस पर नजर रख रहे हैं, क्योंकि ओपेक का जितना कमिटेड उत्पादन था इस पीरियड के लिए, जिस पीरियड में में ये पिछली कटौती लागू की गई थी, उत्पादन का वो स्तर भी अभी हासिल नहीं हो चुका है, उतना भी कच्चा तेल बाजार में नहीं आ पाया है। और दूसरी तरफ अभी फ़िलहाल ओपेक देश जो वेनेजुएला और रूस के तेल की परिस्थितियां बदल रही हैं, उसके ऊपर करीब से नज़र रख रहे हैं।
सर, इस बीच अनुमान आने लगे हैं सौ डॉलर के फिर से कि कच्चे तेल की कीमतें सौ डॉलर एवरेज रह सकती हैं अगले साल। ये अनुमान कितने पुख्ता लग रहे हैं आपको?
दो अनुमान आए तो हमारे पास कच्चे तेल की कीमत कीमतों के, के ऊंचे लेकर, और खासतौर से 2023 के अनुमान हम 2023 के करीब खड़े हुए हैं। दो अनुमान आए, एक अनुमान रिस्टैड एनर्जी का था और दूसरा गोल्डमैन का था। ये माना जा रहा है कि चीन की पेंटअप डिमांड अगले साल बाजार में आ सकती है और ये सबसे बड़ी वजह है। ये माना जा रहा है कि चीन में जो भी अर्थव्यवस्था में संकट है, उलझन है, वो अगले तीन महीने में दूर हो जाएगी। चीन में लॉकडाउन वापस खुलेंगे और कामकाज शुरू होगा। तो चीन की जो, जो, जो मांग वास्तव में वो मांग जो मांग पिछले दो साल से, से, से दबी हुई है कोविड के कारण, आर्थिक उत्पादन में गिरावट के कारण, वो पेंटअप डिमांड, तो अभी oil मार्केट को दिख रहा है कि चीन की पेंटअप डिमांड बाजार में आई ही नहीं है।
वो पेंटअप डिमांड आएगी।
चीन की जो चीन की जो बची हुई डिमांड है, जो अंदर छिपी हुई डिमांड है, वो अगले साल बाजार में हिट करेगी, क्योंकि अगले साल चीन की अर्थव्यवस्था वापस अपनी पटरी पर लौटेगी और उस समय कच्चे तेल की कीमतें सौ डॉलर से ऊपर जा सकती हैं। और दूसरा बड़ा बड़ा जो ट्रिगर हो सकता है वो इसको लेकर है कि अगर रूस के कच्चे तेल के ऊपर बहुत कम कीमत उसकी तय की गई और रूस ने अपना उत्पादन और आपूर्ति बाजार में बंद कर दी, तो अभी अगले साल कच्चे तेल की कीमतों में बढ़ोतरी दिखाई देगी। ये एक फैक्टर, और ये फैक्टर भारतीय शेयर बाजारों के लिए के लिए के लिए भारत भारतीय बाजार के लिए चुनौती है, क्योंकि कच्चे तेल की कीमत नब्बे डॉलर पचानवे डॉलर से ऊपर जाती है तो फिर भारत में रुपए पर और, और ओवरऑल जो इन्वेस्टमेंट सेंटीमेंट है उस पर असर दिखाई देगा।